नमस्कार दोस्तों मेरी चनल में आपका स्वागत है और आज में बनाने चा रही हूँ अमृत का ज्यूस तो सबसे पहले इंग्रीडियन्स देख लेते हैं मैंने दो बड़े अमृत को अच्छे से दोकर कट कर लिया है एक टुकडा अद्रग का साथी काला नमक नमक और जीरा पावडर और मुखा च्यूस सबसे पहले मिक्चे जार में अद्रग का टुकडा उसके बाद चो पीस की ये थे हमृत के वो डाल देंगे उसके साथी नमक काला नमक और जीरा पावडर और निम्बू का च्यूस सक्कर हम इसे बाद में एट करेंगे और थोड़ा सा ठंडा पानी पानी की जगह आप आईस क्यूब भी डाल सकते हैं अब इसे पीस लेंगे मैंने इसमें चार से पांचमत सक्कर डाली है अब वापिस से उसे क्रश कर लेंगे ये देखिए बहुत अच्छी तरह से पेस्ट बन गया है अब इसे हम चान लेंगे ताकि उसमें से सारे बीच निकल जाए अब ही हमारा ये चूस गड़ा है ये देखिए सारे बीच निकल गये है ये देखिए बहुत गाड़ा जूस बना है इसे हम एक प्लास्टिक की बोटल में बंद करके फ्रीज में भी रख सकते है ताकि जब भी आपका मन हो आप इसमें पाने मिला कर पी सकते हो अभी मैं इसमें थोड़ा सा ठंडा पाने मिला कर इसे थोड़ा पटला कर लूँगी अभी हमारा जूस पिने के लिए एकदम रेड़ी हो चुका है तो हम इसे क्लास में ले लेंगे तो दोस्तों बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है ये तो आप भी इसे गर पे इन गर्मियों की सीजन में एक बाल जरूर ट्राइ करें और फ्रेश और ठंडा ठंडा जूस एंजोई करें तो आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी है मीची कमेंट बक्स में कमेंट करें और अगर पसंद आई हो तो अपने दोस्तों और फ्रेंड के साथ इसे सेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ठेंक यू